हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बीएड कोर्स के mission one way channel में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे बीएड सेकेंड ईयर या सेकेंड सेमेस्टर का कोर्स एट में knowledge and curriculum का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लाए हैं, जिसका नाम है ज्ञान और कौशल में क्या अंतर है, difference between knowledge and skill. ये ये टॉपिक जो सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए उपयोग होगा, तो इसलिए आज हम लोग जो है इस टॉपिक पे बात करेंगे कि ज्ञान और कौशल में क्या अंतर है, ज्ञान क्या होता है और कौशल क्या होता है। ये हम लोग जो है पहले पढ़ भी चुके हैं, आज हम लोग इस दोनों में अंतर को देखेंगे, ठीक है। और जो साथी मेरे चैनल पे नया है, प्लीज़ जो है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से बीएड के सभी टॉपिकों को बहुत ही अच्छे नोट्स में आसान भाषा के साथ बताया जाता है, जो आप लोगों को अच्छे नंबर जो है परीक्षा में मिल जाएंगे, ठीक है। और जो साथी को आप लोगों को नोट्स चाहिए है ना, तो आप लोग जो है इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जहाँ से जो आप लोगों को नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं ज्ञान और कौशल में अंतर, difference between knowledge and skill. ज्ञान और कौशल में अंतर निम्नलिखित है। पहला नंबर देखते हैं, ज्ञान शब्द का अर्थ होता है जानना। किसी चीज़ को हम जो जानते हैं या जानकारी प्राप्त करते हैं वही मेरा क्या कहलाता है, ज्ञान कहलाता है, ठीक है। और कौशल का अर्थ होता है ज्ञान का प्रयोग करके जिस दक्षता को हम प्रयोग प्राप्त करते हैं, जिस एबिलिटी को हम प्राप्त करते हैं, वो मेरा क्या कहलाता है, कौशल कहलाता है, ठीक है। यानी वो मेरा स्किल है। ज्ञान और स्किल में यही अंतर है कि ज्ञान का मतलब होता है जानकारी प्राप्त करना, और उस जानकारी का उपयोग करके जिस दक्षता को हम प्राप्त करते हैं वो मेरा क्या कहलाता है, कौशल कहलाता है, ठीक है। दूसरा नंबर अंतर है, ज्ञान से सभी नियमों, संप्रतियों, आंकड़ों, तथ्यों का समावेश होता है। ज्ञान से जो है सभी नियमों, रूल्स, कॉन्सेप्ट, डाटा और जो है तथ्यों का क्या होता है, एक दूसरे के साथ जो है सभी का क्या होता है, समावेश होता है। कौशल में जो होता है वो व्यवहार, अनुभव का समावेश होता है। कौशल में जो होता है वो आपका व्यवहार, बिहेव, ये सब चीज़ों का जो है इनमें क्या होता है, समावेश होता है, ठीक है। नेक्स्ट तीसरा नंबर हम अंतर देखते हैं, ज्ञान प्राप्त होने पर नष्ट नहीं किया जा सकता है। ज्ञान जो अगर हमको एक बार किसी भी चीज़ का प्राप्त हो जाता है वो हम जो है हमेशा के लिए वो याद होता है, तो उन्हें हम नष्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जब आपको कौशल में देखते हैं कि जब आपको, जब तक आपको अनुभव एवं प्रशिक्षण मिलने पर ही कौशलीय ज्ञान मिलता है। जैसे हम लोगों को कौशल का मतलब कोई चीज़ हमको ट्रेनिंग के रूप में सिखाया जाता है, तो वो चीज़ कब तक प्राप्त होगा, जब तक आपको उसका अनुभव रहेगा या जब तक आपका ट्रेनिंग का समय रहेगा, तभी तक जो है वो आपको कौशल प्राप्त होगा। अगर वो चीज़ आपका प्रशिक्षण या अनुभव छूट जाता है तो आप जो है कौशल को क्या हो जाते हैं, भूल जाते हैं। तो यहाँ पे ये भी बहुत बड़ा अंतर है कि ज्ञान जो होता है वो कभी आपका नष्ट नहीं होगा, लेकिन कौशल जो होता है वो प्रशिक्षण के दौरान ही याद रहता है, उसके बाद जो है वो आपका भूल जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है चौथा नंबर में ज्ञान सूचनाओं, आंकड़ों एवं तथ्यों द्वारा मस्तिष्क में धारण किया जाता है। ज्ञान जो होता है वो मस्तिष्क में बैठ जाता है, तथ्यों का, आंकड़ों का, सूचनाओं का जो वो मस्तिष्क में एक जगह क्या होता है वो बैठ जाता है, ठीक है। कौशल जो होता है, कौशलीय ज्ञान को भौतिक जगत व्यवहारिक रूप से धारण किया जाता है। भौतिक जगत का मतलब हम लोग टूल्स के माध्यम से जो है हम लोग स्किल का प्रयोग करते हैं। कोई भी स्किल जो सीखते हैं वहाँ पे हम लोग उपकरणों का प्रयोग करते हैं, टेक्निक का प्रयोग करके जो हम लोग क्या करते हैं, कौशलीय ज्ञान को सीखते हैं। जबकि ज्ञान जो होता है वो सूचना आंकड़ों को जो है वो हम लोग मस्तिष्क में बैठा देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पांचवा नंबर अंतर है, ज्ञान कौशल का पूरक होता है। ज्ञान जो होता है वो क्या है, कौशल का पूरक होता है। दोनों दोनों एक दूसरे का पूरक है। और कौशल जो है वो क्या है, ज्ञान का पूरक है। यानी ज्ञान से हम लोग कौशल में जाते हैं और कौशल में जो है ज्ञान छुपा होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग छः नंबर अंतर देखते हैं, ज्ञान के द्वारा कई कौशल अर्जित किए जाते हैं। अगर आपके पास ज्ञान है तो आप लोग उस ज्ञान का प्रयोग करके जो अलग-अलग कौशलों को हम लोग प्रयोग कर सकते हैं। जैसे हम लोग कोई भी ज्ञान को हम लोग जो है कई जगहों में यूज करके जो है अलग-अलग कौशलों का प्रयोग कर सकते हैं, जिसके पास ज्ञान होगा, जिसके पास बुद्धि होगा, ठीक है। कौशल ज्ञान को विशिष्ट परिस्थितियों में संप्रयोजित करने की विद्या है। कौशल जो है वो क्या है, वो ज्ञान को विशिष्ट परिस्थितियों में जो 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 स्पेशल जो इन्वायरमेंट हो जाता है, स्पेशल परिस्थिति में जो हम उसका क्या करते हैं, कौशल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ज्ञान का क्षेत्र क्या होता है, विस्तृत होता है। ज्ञान का क्षेत्र क्या होता है, विस्तृत होता है। ज्ञान जो होता है वो बहुत बड़ा होता है, विस्तृत क्षेत्र में होता है। और कौशल का क्षेत्र जो होता है वो क्या होता है, लिमिटेड होता है, नहीं सीमित में होता है। कौशल आप इतने जो चीज़ आप सीखे हैं उसी चीज़ के बारे में ही जानेंगे तो वो आपका कौशल कहलाता है। जबकि ज्ञान का प्रयोग जो है आप हर एक जगह कर सकते हैं। तो ज्ञान का क्षेत्र जो होता है वो विस्तृत होता है, जबकि कौशल का क्षेत्र जो होता है वो क्या होता है, सीमित होता है, ठीक है। ज्ञान को हस्तांतरित किया जा सकता है। ज्ञान को हम लोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हम लोग क्या कर सकते हैं, स्थानांतरित कर सकते हैं, हस्तांतरित कर सकते हैं, ठीक है। कौशल को हस्तांतरित करना जो है नहीं किया जा सकता है। जैसे कोई व्यक्ति को किसी चीज़ में निपुणता होती है, उनको उस चीज़ का कौशल है प्राप्त है, तो, तो ज़रूरी नहीं है कि वो चीज़ उनको प्राप्त है तो वो चीज़ हमको भी आएगा। जैसे कोई व्यक्ति को अगर कार जो है कार चलाना आता है या कार बनाना आता है तो कोई ज़रूरी नहीं कि सभी व्यक्ति को कार बनाना आता होगा, तो वो उसका कौशल है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात है कि ज्ञान को जो हम लोग एक जगह से दूसरी जगह में हस्तांतरित, यानी कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हस्तांतरित कर सकते हैं, जबकि कौशल को हम लोग हस्तांतरित नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। नेक्स्ट नौ नंबर डिफरेंस है, ज्ञान के माध्यम से व्यक्ति उच्च शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपके पास ज्ञान है तो आप जो उस ज्ञान का प्रयोग करके जो है हायर एजुकेशन यानी उच्च शिक्षा का जो है आप लोग प्राप्त कर सकते हैं, जबकि कौशल के माध्यम से व्यक्ति किसी विशेष क्षेत्र में निपुणता प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर कौशल का बात करते हैं तो कौशल से जो है वो उसी क्षेत्र में ही वो क्या करेंगे, वो उच्च उच्चतम तक पहुँच जाएंगे, यानी उसी जो जिसमें उसको कौशल प्राप्त है उसी में जो है वो उच्चतम सीमा तक पहुंच जाएंगे, जबकि ज्ञान से जो है आप सभी पक्षों के जो उच्चतम सीमा तक पहुंच पाएंगे, ठीक है। और लास्ट डिफरेंस जो है वो अंतिम डिफरेंस है, वो है ज्ञान जीवन प्रयत्न ज्ञान प्राप्त किया जाता है। ज्ञान जो होती है वो क्या होती है, जीवन प्रयत्न प्राप्त कर सकता है। जीवन जब तक आपका जीवन है तब तक जो है आपको ज्ञान प्राप्त होगा, यानी जानकारी मिलेगा। जहाँ से आपको जानकारी मिलता है वही तो मेरा ज्ञान है, ठीक है। तो ज्ञान जो है वो जीवन प्रयत्न चलते रहता है, ठीक है। और कौशल में आते हैं, ज्ञान अस्थायी क्षेत्र सीमित तक प्राप्त किया जाता है। और ये जो कौशल होता है, सॉरी यहाँ पे ज्ञान नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, कौशल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौशल जो होता है वो अस्थायी क्षेत्र सीमित तक ही वो क्या होता है, प्राप्त होता है। तो यहाँ पे हम लोग आज बात किए कि ज्ञान और कौशल से जो है किस प्रकार अंतर है। तो हम लोग यहाँ पे बात किए ज्ञान जो होता है वो विस्तृत होता है, कौशल जो होता है वो सीमित होता है। ज्ञान को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में स्थानांतरित कर सकते हैं, कौशल को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में स्थानांतरित नहीं कर सकते हैं। ज्ञान जो वो जीवन प्रयत्न चलती है, जबकि कौशल जो वो सीमित समय, सीमित अस्थायी, सीमित क्षेत्र तक चलती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो है कई सारे जो लगभग 10 डिफरेंस को देखा जो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये knowledge and curriculum का है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, फिर हम लोग नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।